Mrs Khare Lalbagh girls inter college के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं Class 12 के लिए Physics सीरीज़ का 99 पार्ट लेकर उपस्थित हुई हूँ। आज मैं बताऊंगी Force on a moving charge in uniform magnetic field. बच्चों, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में गतिमान आवेश पर बल, ठीक है। क्यू चार्ज वी वेलोसिटी से बी चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय क्षेत्र से थीटा डिग्री कोण पर गतिमान है तो उस पर ये बल F बराबर Q V B sine theta लगेगा। Q आवेश है, V आवेश का वेग है, B चुंबकीय क्षेत्र है, थीटा जो है V तथा B के बीच का कोण है। वेक्टर फॉर्म में हम इसको लिखेंगे वेक्टर F बराबर Q vector V cross vector B, ये आपका क्रॉस प्रोडक्ट हो गया, V cross B, V B sine theta होता है। यदि थीटा बराबर 90 डिग्री है तो F बराबर साइन 91 हो जाएगा, क्यू वी बी, ये F समय मैक्सिमम फोर्स काम करेगा। यदि थीटा बराबर 0 या 180 डिग्री है तो साइन थीटा 0, तो F बराबर क्या हो जाएगा, 0। यदि Q बराबर 0 या V बराबर 0 या B बराबर 0 तब भी F 0 होगा, क्योंकि F की दिशा V और B दोनों के लंबवत है। बच्चों ये पढ़ चुके हो, क्रॉस प्रोडक्ट डॉट प्रोडक्ट हमने फर्स्ट ईयर में पढ़ाया था आपको, ठीक है। तो F की दिशा V के भी लंबवत होगी, B के लंबवत होगी, तो ये बल जो है ये V के मान को बदल नहीं पाएगा, V का मान इससे नहीं बदलेगा जो बल लग रहा है, दिशा चेंज हो सकती है, ठीक है। और चुंबकीय बल की दिशा जो है आवेश के चिन्ह पर भी निर्भर करती है। यदि Q धनात्मक है तो इस बल की दिशा V cross B की जो दिशा होगी वो होगी, और Q ऋणात्मक है तो V cross B की विपरीत दिशा में F की दिशा होगी, ठीक है। अभी दिशा का भी हम एक और नियम बता रहे हैं आपको। चुंबकीय क्षेत्र के में गतिमान धन आवेशित कण पर लगने वाले बल की दिशा, धन आवेशित कण पर लगने वाले बल की दिशा है फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार। बच्चों एक हमने दाहिने हाथ की हथेली का नियम बताया था, वो किसके लिए था, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकाल निकालने के लिए, कि धारावाही चालक के चारों तरफ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है, उसकी दिशा निकालने के लिए दाहिने हाथ की हथेली का नियम बताया था। अब आज हम बता रहे हैं चुंबकीय क्षेत्र में धनावेशित कण पर लगने वाले बल की दिशा फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार।
तो देखिए बाएं हाथ से जो है अंगूठा और उसके पास की एक उंगली ये और बीच की मिडल फिंगर ये, ये तीनों इस तरह से करेंगे, सब एक दूसरे के लंबवत हों। तो ये जो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पहली उंगली, दूसरी उंगली जो है वो धनावेशित कण की दिशा होगी। तो बल जो है ये अंगूठे की दिशा, ये बल की दिशा होगी। अपने हाथ को, हाथ को इस तरह से एडजस्ट करना है कि ये उंगली आप बल की दिशा में, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखें, ये उंगली जो है पॉजिटिव चार्ज के वेग की दिशा में रखें, तो अंगूठा जिस तरफ होगा वो बल की दिशा होगी। ठीक है, अब देखिए लॉरेंस फोर्स, जब कोई आवेशित कण किसी ऐसे स्थान पर गति करता है जहां विद्युत क्षेत्र भी है और चुंबकीय क्षेत्र भी है, दोनों हैं, तो कण पर कार्यरत कुल विद्युत चुंबकीय बल को लॉरेंस फोर्स कहते हैं। देखिए विद्युत क्षेत्र के कारण आपका विद्युत बल लग रहा है, ये आप पढ़ चुके हो, क्यू इंटू ई, और चुंबकीय क्षेत्र में चार्ज गतिमान है तो मैग्नेटिक फोर्स कर रहा है, ये अभी आपने पढ़ा है, क्यू वी क्रॉस बी। तो टोटल बल क्या हो जाएगा, vector F E plus vector F M, Q E plus F M आपका भी निकाल लिया, Q into vector V cross vector B, तो ये आ जाएगा ये क्यू ब्रैकेट में vector E plus V vector V cross vector B bracket में, ये आपका आ गया लॉरेंस बल की इक्वेशन। ये पूछी जाती है बच्चों। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।